नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है sujal jaiswal और आप देख रहे हैं JRF with sujal। आपका स्वागत है आज की एक नई इंटरेस्टिंग क्लास में। आज की इस क्लास में हम Premchand ghar mein नामक जीवनी पढ़ने वाले हैं। यह जीवनी shivrani Devi के द्वारा लिखी गई है, जो कि Premchand ji ki patni है। इस जीवनी से रिलेटेड जितनी भी महत्वपूर्ण बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, जो आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है, सभी पर हम बात करेंगे, सभी को हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। आइए आज की इस इंटरेस्टिंग क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। Premchand ghar mein shivrani Devi के द्वारा लिखित Premchand की जीवनी है, जिसका प्रथम प्रकाशन 1944 ईस्वी में हुआ था। इसमें Premchand के बचपन से लेकर अंतिम दिनों तक की 88 घटनाओं का उल्लेख है। shivrani Devi मुंशी देवी प्रसाद की बाल विधवा पुत्री थी, जिसका विवाह Premchand के साथ 1905 ईस्वी में हुआ था। shivrani Devi सरल एवं शांत स्वभाव की एक कुशल गृहस्थ महिला थी, जो अपने पति Premchand के कष्टपूर्ण जीवन में कंधे से कंधा मिलाकर चली। स्वतंत्रता आंदोलन में गांधी जी के आवाहन और स्वरूप रानी नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू की माता के संघर्ष से प्रभावित होकर shivrani Devi भी स्वतंत्रता आंदोलन में कूद पड़ी। shivrani Devi कांग्रेस के साथ घर-घर, गांव-गांव सहायता मांगने हेतु निकल पड़ी। उनके स्वयंसेवकों की संख्या 700 से भी ऊपर हो गई थी। shivrani Devi को विदेशी कपड़ों की दुकान पर धरना देते हुए 9 नवंबर सन 1930 को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया और उन्हें 2 महीने की सजा हो गई। shivrani Devi के जेल जाने पर Premchand जी ने कहा था, उनकी इज्जत मेरी आंखों में 100 गुनी बढ़ गई। अपनी पुत्री कमला का कन्यादान स्वयं shivrani Devi ने ही किया था, क्योंकि Premchand जी कहते थे, दान तो निर्जीव वस्तु का किया जाता है, ऐसे में मैं कन्यादान कैसे कर सकता हूँ। हालांकि जब कन्यादान हुआ था तब वह shivrani Devi जी के साथ बैठे जरूर थे, लेकिन सारी रस्में shivrani Devi जी के द्वारा ही पूरी की गई थी। shivrani Devi के 2 पुत्र थे, धुन्नू श्रीपत राय तथा बन्नू अमृत राय। shivrani Devi की कुछ रचनाएं चांद और हंस पत्रिका में छपी थी। अपनी पहली कहानी के बारे में बताते हुए कहती है, मेरी पहली कहानी साहस नाम से चांद पत्रिका में छपी थी। shivrani Devi को इस बात का मलाल हमेशा के लिए रह गया कि वे अपनी पत्नी की महानता उनके मरणोपरांत ही समझ पाई। Premchand की मृत्यु के समय विलाप करती हुई shivrani Devi का यह मार्मिक प्रसंग उल्लेखनीय है। जब तक जो चीज़ हमारे पास रहती है तब तक हमें उसकी कद्र नहीं होती, लेकिन जब वो हमसे ओझल हो जाए तो हमारा मन पछताता रहता है। फिर हमारे पास दुखी होने के अलावा और कोई विकल्प नहीं बचता। shivrani Devi द्वारा लिखित Premchand ghar mein jivani का दोबारा प्रकाशन सन 2005 में Premchand के नाती प्रबोध कुमार ने संशोधित करके करवाया था। Premchand की जीवनी स्वयं उनके पुत्र अमृत राय ने कलम का सिपाही नाम से लिखी तथा अन्य कई विद्वानों के द्वारा भी लिखी गई। फिर भी shivrani Devi का Premchand ghar mein इस मामले में सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि अन्य सभी जीवनियां सुनी सुनाई या पढ़ी गई घटनाओं पर आधारित है, किंतु shivrani Devi ने उन पलों को साथ जिया, साथ भोगा एवं साथ झेला है।
इस कारण इनकी जीवनी ज़्यादा मार्मिक और प्रभावपूर्ण लगती है। इस पुस्तक की श्रद्धांजलि बनारसी दास चतुर्वेदी तथा आमुख shivrani Devi के द्वारा लिखा गया है। shivrani Devi ने प्रेमचंद घर में पुस्तक पति Premchand को समर्पित करते हुए लिखी है, स्वामी तुम्हारी ही चीज़ तुम्हारे ही चरणों में चढ़ाती हूँ, इस तुच्छ सेवा को अपनाना तुम्हारी दासी या रानी शिवरानी। Premchand घर में जीवनी की शुरुआत Premchand के बचपन शीर्षक से शुरू होती है। shivrani Devi ने इस जीवनी में Premchand की तीन बहनें, जिनमें से दो मर गई और एक लंबी उम्र पाई का जिक्र किया है। तीन लड़कियों के पीठ पर होने के कारण Premchand तेतर कहलाए। Munshi Premchand के पिता अजायब राय तथा माता आनंदी देवी दोनों प्राणी संग्रहणी बीमारी से ग्रसित थे। Munshi Premchand के दो नाम और थे। पिता का रखा नाम मुंशी धनपत राय और चाचा का रखा नाम मुंशी नवाब राय था। Munshi Premchand की पढ़ाई की शुरुआत पाँच वर्ष में उर्दू से शुरू हुई। बचपन में Premchand अपने चचेरे भाई के साथ मिलकर चाचा के रुपए की चोरी कर बारह आना मौलवी साहब को फीस दिए और चार आने की अमरूद, रेवड़ी वगैरह खा गए। Premchand जी अपनी पहली शादी कराने का जिम्मेवार चाची के पिता को तथा पहली पत्नी से संबंध अच्छे नहीं होने पर शादी टूटने का जिम्मेदार चाची को मानते थे। Premchand जी को बनारस में पढ़ने के लिए खर्च के तौर पर पिताजी पाँच रुपये माहवार देते थे। shivrani Devi की पहली शादी ग्यारहवें साल में हुई थी और मात्र तीन चार महीने में ही वह विधवा हो गई थी। shivrani Devi के पिता ने shivrani Devi की दूसरी शादी के लिए इश्तहार निकलवाए थे, जिसे पढ़कर Premchand खुद शादी के लिए खत लिखे थे। shivrani Devi कहती है, फागुन में मेरी शादी हुई, चैत्र में आप सब इंस्पेक्टर हो गए। मैं महीने भर यहाँ रहती तो दस महीने अपने घर। shivrani Devi महोबा रहने के दौरान वहाँ की एक घटना का जिक्र करते हुए कहती है, महोबे में स्त्रियाँ अपने बारात के विदा होने के बाद रात को हरेक के घर में बजाती गाती जाती है और एक हाथ में आरती का थाल लिए रहती है और दूसरे हाथ में बेलन लिए रहती है। जो पुरुष घर में रहता है, बारात में नहीं जाता, उसको उसी से मारती है। shivrani Devi कहती है कि Premchand जी की चाची और उनकी बहन में नहीं पटती थी। चाची के वैमनस्य के कारण उनकी बहन पंद्रह साल तक मायके नहीं आई थी। Premchand अपनी चाची के प्रति सौहार्दपूर्ण व्यवहार करते, किंतु चाची न केवल उनके प्रति बल्कि उनकी बहन और shivrani Devi के प्रति भी हमेशा अनिष्ट व्यवहार ही रखती थी। shivrani Devi ने अपनी जीवनी में Premchand का पहला उपन्यास कृष्णा को बताया है, जो प्रयाग से प्रकाशित हुआ था। shivrani Devi Premchand के दूसरे उपन्यास और कहानी संग्रह के बारे में बताती है, मेरी शादी के साल ही आपका दूसरा उपन्यास प्रेमा निकला, जिसका नाम आगे चलकर विभव हुआ। मेरी शादी के एक वर्ष बाद आपका कहानी संग्रह सोजे वतन प्रकाशित हुआ, उस पर मुकदमा भी चला। Premchand का सोजे वतन कहानी संग्रह सरकार द्वारा जब्त कर ली गई थी और कलेक्टर ने Premchand को बुलाकर कहा था, अगर अंग्रेजी राज में तुम ना होते तो आज तुम्हारे दोनों हाथ कटवा लिए गए होते। शिवरानी देवी साहित्य के प्रति अपनी रुचि के बारे में कहती है, शादी के पहले मेरी रुचि साहित्य में बिल्कुल नहीं थी। उसके बारे में मैं कुछ जानती भी नहीं थी। मैं पढ़ी भी नहीं के बराबर ही थी। आज मैं जिस लायक हूँ वह पति के द्वारा ही है। शिवरानी देवी Premchand की कहानी लेखन के बारे में कहती है, कई वर्षों के बाद सन 1913 के लगभग उन्होंने हिंदी में कहानियां लिखना शुरू किया। शिवरानी देवी को यह पता था कि Premchand जी की पहली पत्नी मर चुकी है, किंतु बाद में जानकारी होने पर कि वह जिंदा है, पति से उसे लाने की जिद करने लगती है। शिवरानी देवी Premchand की पहली पत्नी को बुलाने के लिए खत भी लिखती है। उस खत में प्रिय बहन संबोधन का प्रयोग करती है। Premchand की पहली पत्नी की यह शर्त थी कि अगर वे खुद लेने आएंगे तभी मैं आऊंगी। शिवरानी देवी को वह कैथी भाषा में पत्र लिखती थी। हाजमा खराब होने पर Premchand ने छह महीने की एक लंबी छुट्टी ली। इस दौरान उन्हें आधी तनख्वाह पच्चीस रुपए मिलते थे, जिसमें से दस रुपए माँ को और पंद्रह रुपए भाई को देते थे। लेखों के पैसे से अपना गुजारा करते थे। Premchand गिरते स्वास्थ्य के कारण एक समय सब इंस्पेक्टर की नौकरी छोड़ देते हैं और टीचर की नौकरी पकड़ लेते हैं, जिसकी तनख्वाह चालीस रुपए थी। शिवरानी देवी को दो लड़के और एक लड़की हुई, किंतु एक लड़का धुन्नू ग्यारह महीने का होकर चेचक की चपेट में आने से मर गया। Premchand जी खुद बीमार रहने लगे थे। शुरू शुरू में बीमार होने पर जल चिकित्सा भी उनने प्रारंभ की, किंतु उससे पेट और भी बढ़ गया। Premchand देश सेवा से प्रभावित होकर अपने 25 साल की शिक्षक की नौकरी से इस्तीफा दे देते हैं। इस समय तक उनका वेतन 125 रुपये हो गया था। शिक्षक की नौकरी छोड़ने के बाद Premchand महावीर प्रसाद पोद्दार के निवास स्थान मानीराम जाकर रहने लगे। पोद्दार जी ने Premchand की बहुत सेवा की, जिसके कारण वे स्वस्थ भी हो गए। Premchand जी ने महावीर प्रसाद पोद्दार जी के साझे में चरखे की दुकान खोली। चरखे देहात से बनकर आते थे और बेचे जाते थे। Premchand डेढ़ साल तक मर्यादा पत्रिका में रहने के बाद विद्यापीठ में एक सौ पैंतीस रुपये वेतन पर हेडमास्टरी की नौकरी पकड़ लेते हैं। शिवरानी देवी की कहानी साहस सन 1924 ईस्वी में चांद पत्रिका में छपी थी। इस कहानी में पुरुषों पर कटाक्ष किया गया था। अपनी साहस कहानी को मजाक बताने पर शिवरानी देवी से Premchand ने कहा, पुरुष तो अपनी खोपड़ी सहला रहे हैं, तुम मजाक बतला रही हो। साहस कहानी के छपने के 45 महीने बाद एक पंजाबी व्यक्ति ने Premchand से कहा था, क्या आपने यह कहानी खुद लिखकर देवी जी के नाम से छपवाई है? सन 1924 में बाजार में चारपाई खरीदने के क्रम में साढ़े तीन साल का उनका लड़का बन्नू कहीं खो गया था।
और बड़ी मशक्कत से मिला, इस बात का जिक्र भी shivrani Devi ने Premchand ghar mein jivani में किया है। shivrani Devi के यह कहने पर कि यहाँ सैकड़ों आदमी गाय के पीछे प्रतिवर्ष कुर्बान होते हैं, इस पर Premchand कहते हैं, वह गाय के पीछे कुर्बान नहीं होते, बल्कि वे अपने कुरेदन के पीछे कुर्बान होते हैं। उनके अंदर जो कुरेदन रहती है उसी को मौका पाकर दोनों निकालना चाहते हैं। shivrani Devi के यह पूछने पर कि आप किस मजहब को अच्छा मानते हैं, Premchand जी कहते हैं, मेरे लिए कोई मजहब नहीं, राम रहीम बुद्ध ईसा सब बराबर हैं। इन महापुरुषों ने जो कुछ किया सब ठीक किया, उनके अनुयायियों ने उसका उल्टा किया। कोई धर्म ऐसा नहीं है कि इसमें इंसान से हैवान होना पड़े। इसी से मैं कहता हूँ, मेरा कोई खास मजहब नहीं, सबको मानता भी हूँ। इस तरह के जो नहीं है उनसे मुझे कोई मोहब्बत नहीं, यही मेरा धर्म समझो। Premchand जी के साहित्य से प्रभावित होकर गवर्नर हैली साहब उन्हें राय साहबी की उपाधि देना चाहते थे, किंतु Premchand ने इसे अस्वीकृत कर दिया। 20 जुलाई सन 1930 को स्वरूपा रानी नेहरू, जवाहरलाल नेहरू की माताजी ने लखनऊ में जो भाषण दिया उससे प्रभावित होकर shivrani Devi कहती है, माता स्वरूपा रानी नेहरू के भाषण में वह जोर था, वह दर्द था, वह गर्मी थी जो शायद मुर्दों में भी जान डाल सकती थी। मुझ जैसी मुर्दा दिल को भी कुछ गर्मी मिली और मैंने भी अपने कर्तव्य की तरफ कदम बढ़ाया। सन 1931 के नवंबर महीने के 11वीं तारीख को shivrani Devi को अंग्रेजों के द्वारा गिरफ्तार किया गया। गाड़ी पर ले जाते हुए एक भारतीय सिपाही ने रोते हुए कहा था, दुख तो इस बात का है कि जिन माता और बहनों की हमें पूजा करनी चाहिए थी उन्हीं को आज पापी पेट के लिए जेल लिए जा रहे हैं। गोदान में होरी की मार्मिक मौत को पढ़कर shivrani Devi को रोता देख Premchand ने कहा था, तुम बड़ी पागल हो, कल्पित बातों पर रोने बैठती हो। उस पर आपको नाज है कि स्त्रियों का रोने का मर्ज नहीं, अब खुद ऐसा क्यों कर रही हो, यह जानते हुए कि यह बातें कल्पित है। भला किसी दूसरे का लिखा हुआ होता तो वह भी बात थी। shivrani Devi ने नौकर के बारे में Premchand के विचार को स्पष्ट करते हुए कहा है, उनका सिद्धांत था कि नौकर को नौकर मत समझो, नौकर तो अपना एक मददगार होता है। तुमको नौकर की जरूरत होती है, नौकर को तुम्हारी, दोनों को एक सी जरूरत होती है, ऐसा ही समझना चाहिए। shivrani Devi Premchand के गुस्से के बारे में कहती है कि उन्हें जीवन में मात्र दो बार गुस्सा आया, एक बार अपने पुत्र धुन्नू पर और एक बार मेरे ऊपर। shivrani Devi ने इस जीवनी में Premchand के बीच हुए उस वार्ता का जिक्र भी किया है जिसमें आगरा के कवि सम्मेलन में हरिओज जी को कुशब्द कहा गया था। अगस्त 1936 में गोरकी की मौत पर Premchand जी ने तबीयत खराब होने की स्थिति में भी भाषण लिखा था। Premchand लखनऊ में जिस हकीम से इलाज करवाने गए थे उसके बारे में shivrani Devi उन्हीं के शब्दों में कहती है, ऐसे मुसलमानों पर हजार हिंदू कुर्बान हो सकते हैं।
उसने जैसी मेरी सेवा की उसकी तारीफ मैं क्या करूं, मैं अच्छा हो गया तो उसकी सेवा मैं करूंगा। Premchand मरने से कुछ समय पूर्व अपने जाने की तैयारी और दुनिया के लिए दुआ कर रहे थे। shivrani Devi के शब्दों में उस वक्त एक मिसरा खुद पढ़ रहे थे, खुश रहो अहले वतन, हम तो सफ़र करते हैं, तथा दुनिया की दुआ कर रहे थे और अपने जाने की तैयारी। फिर खुद कहने लगे कि दुनिया की सब नियामतें रहेंगी और हम नहीं रहेंगे। Premchand अपनी पत्नी में माँ का हृदय पाते थे। यही कारण है कि पहले shivrani Devi को श्रद्धापूर्ण सलाम किया करते थे। shivrani Devi जब इस बात के बारे में उनसे पूछी तो उन्होंने कहा था, उम्र, रिश्ता या पदवी कोई चीज़ नहीं है, मैं तो हृदय देखता हूँ और तुम्हारा हृदय माँ का हृदय है। जिस प्रकार माता अपने बच्चे को खिला पिलाकर खुश कर देती है, उसी प्रकार तुम भी मुझे देखकर प्रसन्न हो जाती हो, इसलिए अब से मैं हमेशा तुम्हें सलाम किया करूँगा। shivrani Devi उनके अंतिम सलाम के बारे में भी कहती है, मई 1936 में उन्होंने स्नान करके नई बनियान पहनी थी और मुझे सलाम किया था। यही उनका अंतिम सलाम था। जीवन के अंतिम क्षणों में एक और स्त्री के बीच संबंध के बारे में shivrani Devi से बताते हुए Premchand जी ने कहा था, मैंने अपनी पहली स्त्री के जीवन काल में ही एक और स्त्री रख छोड़ी थी, तुम्हारे आने पर भी उससे मेरा संबंध था। Premchand को अंतिम घड़ी में बेहोशी हुई, जोरों का पखाना हुआ। shivrani Devi उसे साफ करने के लिए बढ़ी कि उनके भाई ने हाथ पकड़कर कहा, बहन अब वे नहीं रहे। shivrani Devi इस जीवनी के अंतिम उद्धरण में उनकी मृत्यु और इस जीवनी के बारे में कहती है, मैं खुलकर रो पड़ी और तभी से आज तक रो रही हूँ। अब मुझे किसका डर रहा। पाठकों, आगे अब मुझसे नहीं लिखा जा रहा है। अब मेरी सारी ज़िंदगी रोने के लिए ही बच रही है। मैं ना कोई लेखिका हूँ, ना ही कोई कलाकार। इस रचना से पाठकों को जरा भी लाभ हो सका तो मैं अपने को धन्य ही मानूंगी। इसी के साथ यह क्लास हमारी ख़त्म होती है। Premchand घर में है के महत्वपूर्ण कथनों से रिलेटेड मैं एक क्लास और लेकर आऊँगा, आप उसे नेक्स्ट टाइम देखिएगा। इससे पहले भी हम मुर्धरिया पढ़ चुके हैं, मुर्दहिया के महत्वपूर्ण कथन पढ़ चुके हैं, ठकुरी बाबा पढ़ चुके हैं, उसके महत्वपूर्ण गीत और कथन पढ़ चुके हैं। अगर आपने वो क्लासेस नहीं देखी है तो उन सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। इसी तरह हम धीरे-धीरे करके पूरी UNIT - 10 कंप्लीट कर लेंगे। अगर आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर हमारे साथ जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। मिलेंगे जल्द ही एक और इंटरेस्टिंग क्लास के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए JRF with sujal। नमस्ते।